नमस्कार, आप Bihar Inshots देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ काव्या। बीपीएससी शिक्षक भर्ती दूसरे चरण में 1 से 5 वालों को अनुमति नहीं थी, लेकिन अब जो है ये लोग भी एलिजिबल होंगे, ये लोग भी फॉर्म भर सकते हैं। जी हां, आपको बता दें कि आयोग के द्वारा ये नोटिस जारी करके बताया गया है कि कितने पद जो है वो 1 से 5 शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए हैं। दरअसल इस नोटिस में आप देख पा रहे होंगे जिसमें लिखा गया है, शिक्षा विभाग बिहार के अंतर्गत कक्षा 1 से 5 तक के विद्यालय अध्यापक के कुल 9,431 पदों पर नियुक्ति हेतु दिनांक 10/11/2023 को प्रकाशित करते हुए विज्ञापन संख्या 27/2023 में सम्मिलित किया गया है। उक्त पदों के लिए अनिवार्य क्या कुछ होना है वो आपको बता देते हैं कि भारत का नागरिक होना चाहिए, राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार द्वारा समय समय पर आहूत शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण होना चाहिए था। देखिए, इस नोटिस में आप देख सकते होंगे जिसमें तमाम अपडेट जो है वो दिया गया है। क्या कुछ लिखा गया है कि 1 से 5 वालों के लिए 9,431 पद जो है नियुक्ति के लिए वो दूसरे चरण के लिए जो है इन लोगों को कहा गया है। साथ ही आपको बता दें कि कक्षा 1 से 5 के विद्यालय अध्यापकों के लिए सीटेट पेपर 1 अथवा बीटेट पेपर 1 जो है वो अनिवार्य माना गया है। इसी के साथ आपको ये भी बता दें कि 2012 से पूर्व नियुक्त एवं कार्यरत शिक्षक जो दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण होंगे उनके लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्णता जो है मतलब पास होना अनिवार्य नहीं है। इस चीज को भी आप ध्यान से देखिएगा। देखिए, क्योंकि पहले चरण की जो परीक्षा हुई थी उसमें बहुत सारे ऐसे शिक्षक थे जो शिक्षक थे और वो परीक्षा दिए भी, लेकिन इस बार जो है ये कहा गया है कि जो भी शिक्षक दक्षता परीक्षा पास कर गए हैं उनको ये परीक्षा जो है उत्तीर्ण करना अनिवार्य नहीं होगा, वो उसी से एलिजिबल होंगे, इस परीक्षा पास करने की कोई ज़रूरत नहीं है। साथ ही आपको बता दें कि इन तमाम चीज़ों को लेकर नोटिस जारी किया गया है, जिस नोटिस को आप देख सकते होंगे। आपको बता दें कि शिक्षक प्रशिक्षण के किसी भी उपाधि में मान्यता के बिंदु पर अथवा किसी उपाधि विशेष के सम्यतुलता के बिंदु पर किसी भी प्रकार से विवाद की स्थिति में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षक परिषद यानी कि एनसीईआरटी के परामर्श से विभाग का निर्णय जो है वो अंतिम होगा। और ये तमाम चीज़ें जो दी गई है लास्ट में कि क्या कुछ पूछा जाएगा, क्या कुछ जो है वो क्वेश्चन आएंगे कहाँ कहाँ से, इन तमाम चीज़ों के बारे में जानकारी दी गई है। साथ ही बताया गया है कि जो लैंग्वेज पेपर है हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, बंगला, इसमें तो पास होना अनिवार्य है। साथ ही बाकी जो आपके सब्जेक्ट होंगे उसके लिए भी क्या कुछ बताया गया है। आपको बता दें कि निगेटिव मार्किंग नहीं होगा। और साथ ही निबंधन, भुगतान एवं ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि जो है वो 16/11/2023 यानी कि आज है। और निबंधन, भुगतान एवं ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 25/11/2023 है, जो कि अविस्तरणीय है, यानी कि अब ये नहीं बढ़ेगा 25 के बाद। तो समय कम है, आप जल्दी अप्लाई करें और अब 1 से 5 वाले भी शिक्षक अभ्यर्थी अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल के लिए खबर में इतना ही। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।